दिपिका रनवीर ने अली बाग में अपने नए घर में किया ग्रिह प्रवेश पूजा की तस्वीरें आई सामने। इसमें दिपिका के साथ रनवीर नजर आ रहे हैं। दिपिका पादुकोन और रनवीर सिंग अब अली बाग में भी एक शानदार वेकेशन होम के मालिक बन गए हैं। दोनों ने इस दोरान विदिवत पूजा अर्चना की। इस पावर कपल ने अपने लाखो फैंस के लिए इस पूजा की तस्वीरे सोशल मीडिया पर शेयर किया जो की तेजी से वाइरल भी हो रही है। दिपिका और रनवीर ने अपने घर की पहली जहलक दी। पहली ही तस्वीर में दोनों को एक साथ बैठ कर हवन करते हुए देखा जा सकता है। दोनों ने एक तस्वीर में घर के दर्वाजे की भी जहलक दिखलाई है। इसके साथ ही पूजा के सारे रस्मों की तस्वीरे भी रनवीर ने यहां शेयर किया है। रनवीर सिंग ने हाली में मुंबई के बांदरा में 119 करोड रुपे में एक अट्राक्टिव सी फेसिंग क्वा डूपलेक्स खरीदा था ऐसा कहा जाता है कि ये सलमान खान के अपार्टमेंट गैलेक्सी और शारुक खान के मननत के बीच स्थित है। उस समय ये खबर भी सुर्खियों में थी। रिपोर्ट्स में ये कहा गया था कि उनका ये अपार्टमेंट बैंड स्टांड पर सागर रेशम टावर की सोलहवी सत्रहवी, अठारवी और उनीसवी मन्जल पर फैला हुआ है। इस प्रीमियम ट्रॉपर्टी का कुल कार्पेट एरिया 11,286 वर्ग फूट और एक 300 वर्ग फूट का छट भी है। दिपिका पादुकोन के वर्ग फ्रॉंट की बात करे तो वह बहुत जल्द शारुक खान के साथ फिल्म पठान में नजर आएंगी। इस फिल्म में उनके साथ जौन इब्रेहम भी नजर आएंगे। इसके अलावा दिपिका अमिताब बच्चन और प्रभास के साथ नाग अश्विन की अगली फिल्म की शूटिंग भी कर रही है। इसके अलावा वो एक बार फिर से अमिताब बच्चन के साथ दे इंटर्न के हिंदी रिमेक में भी काम करेंगी। वही रनवीर सिंग के वर्क फ्रंट की बात करें तो वो पूजा हेगडे के साथ रोहिच शटि के फिल्म सरकस में नजर आएंगे। इसके अलावा वो करन जोहर के फिल्म रौकी और रानी की प्रेम कहानी में आलिया भट के साथ नजर आएंगे। इस फिल्म के शूटिंग इन दिनों चल रही है।